हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका न्यूज़ एनालिसिस के वीडियो में, जिसमें हम लोग हिंदू के Articles को देखते हैं और कभी-कभी हम लोग Indian Express के Articles को भी इंक्लूड कर लेते हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको कोट दिख रहा होगा, मेरे ख्याल से कोट दिख रहा है, नहीं दिख रहा? तो आप इस इमेज को इमेजिन करिए और इमेजिन करिए कि अगर आपको ये चीज़ जो है आपके टेबल पे चाहिए तो आपको कितनी मेहनत करनी होगी और यही आपका गोल होना चाहिए, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको कोट समझ में आ गया होगा। आपको इस चीज़ का यह जो पर्टिकुलर इमेज है, अगर आप हो सके तो आप इसको ध्यान में रखिए और आपको इसी चीज़ को इमेजिन करके आगे बढ़ना है और प्रिपरेशन करनी है। तो मेरे ख्याल से यह मेरे अभी तक के जितने भी मैंने कोट्स दिए हैं ये सबसे बेस्ट कोट है मेरे ख्याल से, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग Articles का डिस्कशन शुरू करते हैं। कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं क्योंकि पिक-, पिक्चर जो होती है वो ज़्यादा चीज़ें बोल तक, बोल सकती है, ठीक है। आप ऐसा, अ, मतलब एक ऑलरेडी कोट एग्जिस्ट करता है कि pictures speak louder than words, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसी से समझ जाओ। चलिए आप आर्टिकल को शुरू करते हैं। सबसे पहला आर्टिकल जो हमारा है, यहाँ टाइटल देख सकते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने क्या किया है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अप्रूव किया है 33 न्यू फाइटर जेट्स को और यहाँ पे जो डील है वो 38,900 करोड़ का वर्थ का है, ठीक है। तो अब यहाँ पे थोड़ी बहुत डिटेल देख लेते हैं। तो सबसे पहले सब हेडिंग देखेंगे यहाँ पे। तो मोदी और, अ, पुतिन जी इन लोगों ने बात किया है टे-, टेलीफोनिक कन्वर्सेशन पे और ऑब्वियसली ये डील से रिलेटेड ही होगा क्योंकि हम लोग अभी जानते हैं कि हमारे डिफेंस मिनिस्टर जो हैं वो रशिया होके आए हैं, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पे कि क्या क्या डिटेल्स दिए हुए हैं और हिंदू तो ऑब्वियसली बहुत सारी डिटेल्स देता है जब भी कोई इस तरह की एक्विजिशन वगैरह होती है तो, तो मतलब मैं क्या ही बोलूँ। चलिए अब आगे देखते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहली चीज़ जो है डील कितने की हुई है, तो 38,900 करोड़ की हुई है और यहाँ किसके द्वारा क्लियर किया गया है ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के द्वारा किया गया है। अब आप डिफेंस एक्विजिशन के बारे में पढ़िए और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। तो यहाँ पे देखते हैं क्या क्या दिया हुआ है यहाँ पे। तो सबसे पहली चीज़ है कि 7,418 करोड़ का यहाँ पे 21 मिग 29 फाइटर जेट्स को खरीदा गया है और एक तरह से हम देख सकते हैं कि जो 59 एग्जिस्टिंग जेट्स हैं उसमें भी अपग्रेडेशन की बात कही गई है। इसके अलावा यहाँ पे 10,730 करोड़ के कॉस्ट का यहाँ पे देख सकते हैं कि हैल के द्वारा बिल्ड किया जाएगा 12 सुखोई 30 एम के आई, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और यह जो एयरक्राफ्ट है यह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है क्योंकि इसका जो यूटिलिटी है काफ़ी ज़्यादा है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यह रिप्लेस करेगा the ones which crashed over the years, जो जो क्रैश हो गए थे उसको एक तरह से रिप्लेस करने का काम करेगा। इसके अलावा हम देख सकते हैं पिनाका के बारे में बताया गया है जो कि indigenously developed all weather indirect fire free flight artillery rocket system है, ठीक है। तो ये रॉकेट सिस्टम है, याद रखिएगा पिनाका क्या है। और यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि यह न्यूट्रलाइज करेगा वो सारे टारगेट्स को जो कि, अ, एक्सपोज करते हैं एनिमी ट्रूप्स के तरफ से। और इसके अलावा, अ, जो भी आर्मर्ड और सॉफ्ट व्हीकल्स है उसको यहाँ पे प-, प्रोटेक्ट करने का काम करेगा और साथ के साथ communication centres, air terminal complexes, fuel and ammunition dumps, ठीक है। तो इसको न्यूट्रलाइज का मतलब एक तरह से प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। अब आगे और देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि deals also include long range land attack missile system of over 1000, uh, kilometre range and Astra. Astra के बारे में भी बताया गया है कि यह beyond visual range, uh, class of air to air missile है जो कि फाइटर एयरक्राफ्ट में, uh, मतलब एक तरह से डिजाइंड होगा और इसके अलावा डेवलप किया जाएगा हमारा डीआरडीओ में द्वारा।
तो ये सारी डिटेल्स को आपको याद नहीं करना, ये सिर्फ जानकारी के लिए है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे जो हमारा न्यूज़ है वो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप कह सकते हो, क्योंकि ये जो मतलब इटालियन मैरिट मराइन केस जो है ये काफ़ी टाइम से चल रहा है, 2012 से ही चल रही है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कि क्या बोला गया है कि India loses jurisdiction over Italian marine case, और यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि कंपनसेशन तो जीत लिया है यहाँ पे, जो भी केरला फिशरमैन है उनके द्वारा कंपनसेशन दिया जाएगा, और यहाँ पे उन्होंने कहाँ जीता है तो ये हेग में जीता है। अब आगे यहाँ पे आप देखिएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बारे में बताया जा रहा है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो भी इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल ने जो रूलिंग दी है अगेंस्ट यहाँ पे इटालियन मरीन केस में, तो उसके बारे में यहाँ पे उसके बारे में उसको स्टडी कर रहे हैं। और आगे अगर आप यहाँ देखिएगा तो आखिर ये इटालियन मरीन केस आखिर था क्या, तो यहाँ पे हुआ क्या कि यह केरला के कोस्ट के आसपास में जो इटालियन मरीन जो कि एक यहाँ पे शिप से जा रहे थे, जिसका नाम यहाँ पे देख सकते हैं कि एनरिका लेक्सी नाम है, तो इस पे जा रहे थे, तो यहाँ पे इन्होंने दो फिशरमैन को देखा था और दो फिशरमैन को इन्होंने किल कर दिया था। तो अगर आप देखिएगा तो इनके पॉइंट ऑफ व्यू से जो मरीन्स हैं, और इनका नाम इंपॉर्टेंट नहीं है पर ऑब्वियसली मरीन्स जो हैं इनका अगर आप देखिएगा व्यू, तो इन्होंने बोला है कि इन्होंने नोटिस किया था कि वो उनको लगा कि वो पायरेट्स हैं, और पायरेट्स के कारण ही उन्होंने यहाँ पे शूट कर दिया, और शूट जो किया है या इंटरनेशनल वाटर्स में किया है, इसलिए उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। पर ऐसा नहीं है, ऑब्वियसली इंडिया ने जो पुटिन किया, जो वहाँ पे अपना बा, अपनी बात रखी है, तो उसके हिसाब से अनक्लॉज, अनक्लॉज यहाँ पे क्या होता है तो obviously United Nation Convention on the law of the seas, जो कि एक तरह से सीज का लॉज को डिजाइन करने का काम करता है और पॉलिसीज बनाने का काम करता है इंटरनेशनल। तो यहाँ पे यही है कि इनके द्वारा बोला गया है कि इंडिया का जो भी बात रखी गई है वो बिल्कुल ही सही है। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है, आगे इस, इस पर्टिकुलर मतलब ये तो ऑब्वियसली बहुत टाइम से न्यूज़ इन ट्रांजिशन बना हुआ है, तो अब देखते हैं इसमें आगे क्या होता है, क्या क्या डिसीजन फाइनली लिया जाता है। नेक्स्ट न्यूज़ जो हमारा है वो प्राइवेट ट्रेन्स के ऊपर में है कि private trains will benefit travellers, और ये रेलवे बोर्ड चीफ ने बोला है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोगों ने इस चीज़ को कल ही डिस्कस कर लिया था डिटेल में, तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा नॉलेज है हमारे पास उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे एक फियर क्रिएट हो गया हुआ है कि यह जो प्राइवेट प्लेयर्स को एक तरह से बुलाया जा रहा है रेलवे के अंदर में, तो इससे क्या होगा, तो जो भी पैसेंजर ट्रेन है वह एक तरह से हायर हायर फेयर हो जाएगा और जॉब लॉसेज होंगे, ऐसा फियर क्रिएट हुआ हुआ है। तो यही है यहाँ में हमारे जो रेलवे बोर्ड चीफ है उन्होंने बोला है कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला, ना ही फेयर बढ़ेगा ना ही जॉब लॉसेज होगा। और अगर आप मेन मोटिव देखिएगा तो यहाँ मेजर ऑब्जेक्टिव क्या है इस पर्टिकुलर मूव का, तो यहाँ देख सकते हैं कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी और मॉडर्न टेक्नोलॉजी को यहाँ पे इंप्लीमेंट करने की बात कही गई है, और साथ के साथ जो ट्रांजिट टाइम है और डिमांड सप्लाई डेफिसिट है उसको भी कम करने की कोशिश की जाएगी प्राइवेट प्लेयर्स को एक तरह से लाकर। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गया। और यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि प्राइवेट ट्रेन जो है एक्सपेक्ट हो जाएगा यहाँ पे ऑपरेशन करना बाई अप्रैल 2023। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान में रखना है। और यहाँ पे जो फियर एक तरह से क्रिएट किया हुआ है हायर हायर फेयर्स और जॉब लॉसेज का, ये बिल्कुल ही गलत है। अब आगे यहाँ पे एक और चीज़ देखिएगा, यहाँ पे इन्होंने बोला है कि सत्तर साल से हमें इंडिपेंडेंस मिल चुका है, पर अभी भी हम लोग अगर देखें तो जो प्रॉपर रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसको सभी पैसेंजर्स को दिया जा सके वो प्रोवाइड नहीं किया जा सका है। तो यहाँ पे वही है कि यह जो प्रोजेक्ट है एक तरह से यह हेल्प करेगा। अब आगे यहाँ पे यह बोला जा रहा है कि रेलवे जो है एक्सपेक्ट कर रहा है कि फाइनेंशियल बिड जो है वो प्रोजेक्ट्स के लिए फरवरी मार्च 2021 से स्टार्ट कर देगा और फाइनलाइज कर देगा बाय अप्रैल 2021, जिससे यह जो मतलब प्राइवेट प्राइवेट ट्रेन्स का जो फंक्शन फंक्शनैलिटी है और जो ऑपरेशन है वह अप्रैल 2023 से ईजिली स्टार्ट हो जाए। तो अब चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पे। तो नेक्स्ट न्यूज़ हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, क्योंकि हम लोगों ने कल ही देखा था, कल जब मैं आपको आईआर का पहला लेक्चर पढ़ाया था तो उसमें आपको मैंने इंडिया और चाइना के इकोनॉमिक रिलेशनशिप के बारे में पढ़ाया था। तो वहाँ पे आपको डेटा अब वहाँ पे अपडेट करना है। अब डेटा कैसे अपडेट करना है, तो पहली चीज़ आप देख लीजिए कि India's trade deficit with China dips to 48.66 billion dollars. तो पहली चीज़ हो गई कि अब जो ट्रेड डेफिसिट है वो कम हो गया है, ठीक है, और काफ़ी कम हुआ है, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अब डेटा को ध्यान रखने का आपको तरीका मैं अभी बता देता हूँ। तो पहली चीज़ आप पहले देख लीजिए सब हेडिंग क्या है। तो चाइना से जो अगर एफडीआई देखिएगा तो एफडीआई भी डिप कर गया है, और डिप करके कितना हुआ है तो 163.78 मिलियन हो गया है डॉलर्स। और यहाँ पे पहले क्या हुआ करता था तो 229 मिलियन डॉलर्स हुआ करता था प्रीवियस फिस्कल में, ठीक है। अब आगे यहाँ पे देख सकते हैं कि यह जो ट्रेड डेफिसिट है यह हमेशा से वाइडन हो रहा था, हम यहाँ पे ग्राफ के थ्रू भी देख सकते हैं, ठीक है। एक्सपोर्ट इंपोर्ट है और यह रहा नीचे के पोर्शन में आप देख रहे हैं, क्योंकि निगेटिव यहाँ पे इसलिए है क्योंकि ट्रेड डेफिसिट है, पॉजिटिव होता तो ऊपर की तरफ होता। तो यहाँ देख सकते हैं ये आप, आपको यहाँ पे पैटर्न दिख रहा होगा कि पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2013 में यह ऊपर की तरफ था, फिर उसके बाद डिप किया, डिप करने के बाद फिर से ऊपर की तरफ चढ़ते चला गया है, और उसके बाद अभी फाइनली आप देख सकते हैं कि पिछले दो सालों में जो कि यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर आप देख सकते हैं पुराने वाले में और नए वाले में हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे तो डिप हुआ है, ठीक है। तो रेगुलर पैटर्न नहीं है, ये याद रखिएगा, क्योंकि आजकल UPSC में क्वेश्चन इस तरह का बन जाता है। अब आगे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ट्रेड डेफिसिट अभी नया नंबर है वो याद रखिएगा 2019-20 के लिए 48.66 बिलियन डॉलर्स है। और पहले क्या हुआ करता था, तो जैसे मैंने आपको कल भी बताया था कि 53.56 बिलियन डॉलर हुआ करता था 2018-19 में और 63 बिलियन हुआ करता था 2017-18 में। तो देख सकते हैं एक चीज़, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट का भी आपको मैंने कल डिटेल अच्छे तरीके से बताया था, तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का भी आप डेटा थोड़ा ध्यान में रख सकते हैं कि एक्सपोर्ट जो है इंडिया की तरफ से वो 16.6 बिलियन डॉलर्स है और इंपोर्ट कितना है तो 65.26 बिलियन डॉलर। तो इसी इंपोर्ट के ऊपर में हमें काम करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। अब एफडीआई का भी देख लेते हैं, तो एफडीआई का डेटा मैंने आपको ऊपर ऑलरेडी बता दिया, तो इसको रिपीट करने की जरूरत नहीं। अब यहाँ पे एफडीआई पॉलिसी में जो अमेंडमेंट हुआ है उसको भी देख लेते हैं, इसको भी हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, पर यहाँ पे रिविजन कर लेते हैं। तो नया जो एफडीआई अमेंडमेंट पॉलिसी है उसके हिसाब से कंपनी हो या कोई भी इंडिविजुअल हो, और अगर उसको हमारी कंट्री में इन्वेस्ट करना है और हमारी कंट्री के साथ अगर उसका लैंड बॉर्डर लगा हुआ है, तो उस केस में उसका जो भी इन्वेस्टर होगा, चाहे वो किसी भी सेक्टर में करे, उसको गवर्नमेंट अप्रूवल की जरूरत पड़ेगी। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको बिल्कुल ध्यान में रखिएगा और इसको आप चाहे तो मेंस के आंसर में कोट भी कर सकते हैं, प्रेजेंट जो आने वाला मेंस है उसके लिए कर सकते हैं। अगर आगे चल के इस एफडीआई पॉलिसी में कुछ चेंजेस आता है तो ऑब्वियसली आप इसको कोट नहीं करिएगा। नेक्स्ट हमारा जो न्यूज़ है वो देख सकते हैं, mask e ticket must at monuments. तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोला है, सेंटर ने बोला है कि जितने भी सेंट्रली प्रोटेक्टेड साइट्स हैं उसको पब्लिक के लिए 6 जुलाई से ओपन करने की बात कही गई है। और यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि विजिटर्स जो होंगे वो सेंट्रली प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स को विजिट कर सकते हैं, जो कि जुलाई सिक्स से ओपन होगा। पर यहाँ पे मास्क पहनना कंपलसरी है, टिकट्स को खरीदना पड़ेगा, यहाँ पे ऑनलाइन ही खरीद सकते हैं। और यहाँ पे वही बताया गया है कि यहाँ पे पोज करना अलाउड नहीं होगा ग्रुप फोटोज के लिए, और यह यूनियन कल्चर मिनिस्ट्री द्वारा कहा गया है। तो हम लोगों ने कल्चर मिनिस्ट्री का स्कीम जो है वो ऑलरेडी कवर किया हुआ है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो प्लीज देख लीजिएगा। अब यहाँ देख सकते हैं कल्चर मिनिस्टर जो है प्रहलाद सिंह पटेल, उन्होंने यह अनाउंसमेंट दिया है कि वो सारे मॉन्यूमेंट जो कि प्रोटेक्टेड हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया उनके द्वारा, तो वहाँ पर ओपन करने की बात जुलाई सिक्स से कही गई है। अब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि यह किस तरह का ऑफिस है जो कल्चर मिनिस्ट्री के अंदर में आता है। अब मैंने आपको वहाँ पर भी बताया था और जिन लोगों को याद होगा वो कमेंट सेक्शन में ईजिली आंसर कर देंगे, ठीक है।
अब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे बताया गया कि स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर भी बताया गया है कल्चरल मिनिस्ट्री के द्वारा। तो यहाँ देख सकते हैं मॉन्यूमेंट्स इन कंटेनमेंट जोन्स, तो जो भी कंटेनमेंट जोन में मॉन्यूमेंट्स होंगे उसको यहाँ पे इन्होंने बोला है कि वो पब्लिक के लिए खोला नहीं जाएगा और उससे रिलेटेड जो भी यहाँ पे डिसीजन लेना होगा वो एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा लिया जाएगा। अब आगे यहाँ पे पेमेंट के बारे में देख सकते हैं कि पार्किंग फैसिलिटी, कैफेज और ये सारी एरियाज में अगर पेमेंट आप देखोगे तो ये डिजिटल मोड के द्वारा ही होने वाला है और कोई भी फूड अलाउड नहीं होगा प्रेमाइसेज में और ना ही कोई कैफे खुलेगा। अगर कोई कैफे वहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है तो सिर्फ बॉटल वाटर वो बेचेंगे, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा कि ramp up COVID nineteen testing से सेंटर। तो हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला है कि कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग को रैंप अप करने की बात कही है। और आगे आप यहाँ देख सकते हैं कि total number of people being tested for COVID nineteen in the country यह जो बढ़ के है यह एक करोड़ पहुंचने वाला है। तो ये हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा डेटा दिया गया है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि यूनियन गवर्नमेंट ने सारे स्टेट और यूटीज को एक तरह से बोला है और एक तरह से डायरेक्शन दिया है कि आपको rapid antigen point of care test जो है, जिसको हम लोग R T C, R T P C R भी बोल सकते हैं, तो यहाँ पे देने की बात, यहाँ पे कह, देने की बात कही गई है। सॉरी, यहाँ पे आप देख सकते हैं rapid antigen point of care test जो है यह in addition to R T P C R देने की बात कही गई है। ठीक है, तो ये एंटीजन वाला भी हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि एंटीजन अगर आप देखोगे तो बिल्कुल एक तरह, एक तरह से आप मतलब खून के थ्रू आपका हो जाता है और इंस्टेंट आपको पंद्रह पंद्रह मिनट में ही आपको डेटा मिल जाता है। वही R T P C R के केस में हम लोगों ने काफ़ी डिटेल में देखा था कि यहाँ पे जो है एक्यूरेसी ज़्यादा रहती है और इस केस में जो है एंटीजन के केस में एक्यूरेसी कम रहती है। आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पे, तो डब्ल्यू एच ओ ने मेंटल हेल्थ के बारे में कुछ एक चीज़ें इंपॉर्टेंट बताई हैं। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो कि साउथ ईस्ट एशिया रीजन का है, उन्होंने बोला है कि मेंटल हेल्थ और सुसाइड प्रिपरेशन जो है, प्रिवेंशन जो है यह नीडेड है और अभी ज़्यादा इसके ऊपर फोकस डालने की ज़रूरत है इस पैंडेमिक के केस में। अब ऐसा क्यों बताया इन्होंने, तो यहाँ देख सकते हैं कि सोशल डिस्टेंसिंग, आइसोलेशन और coping with perpetually evolving and changing information about the virus, इसके कारण क्या हुआ है कि इसके कारण हम लोग देख सकते हैं कि जो भी एग्जिस्टिंग और pre existing mental health condition है वो बहुत ज़्यादा ट्रिगर और एग्रीवेट हो गया हुआ है। तो इसीलिए यहाँ पे इन्होंने बताया है कि early identification of mental health condition और इसके अलावा रिकॉग्निशन ऑफ सुसाइडल बिहेवियर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ताकि अगर, अगर अर्ली आइडेंटिफिकेशन होगा तो इसको प्रिवेंट भी किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारा जो न्यूज़ है वो है कि banning of Chinese app is a digital strike, और यह किन्होंने बोला है, तो यह हमारे union minister of communication and information technology Ravishankar Prasad ji ने बोला है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे सब हेडिंग में इन्होंने मेंशन किया है कि India wants peace but is capable of giving a befitting reply, और यही हमारे रविशंकर प्रसाद जी ने बोला है। तो ये obviously same to same Modi ji का यहाँ पे इन्होंने डायलॉग जो है चुरा लिया। अब आगे देखते हैं, आगे यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि यह जो सेक्रीफाइस हमारे जवानों ने दिया है यह वेन में नहीं जाएगा, और हम लोग ऑब्वियसली हमारे प्राइम मिनिस्टर के करेज को इन्होंने काफ़ी सारा इन्होंने प्रेज किया है। तो आगे यहाँ पे प्रेज प्रेज ही है। तो आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पे और कुछ हमारे पास नहीं है इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट हमारा जो न्यूज़ है यहाँ देख सकते हैं FDI will be regulated in internet tech sector, और ये हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने बताया है। अब यहाँ देख सकते हैं कि इंडिया का जो रिस्पॉन्स है यह दो दिन बाद आया है, 59 जो ऐप्स को बैन किया गया है। यहाँ पे बार बार चाइनीज लिखते हैं, पता नहीं क्यों, चाइनीज ऐप सारे नहीं है भाई, यहाँ पे 59 ऐप्स को बैन किया गया है, जिसमें मोस्ट ऑफ द ऐप्स जो है वो चाइनीज़ हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हैं मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के स्पोक्स पर्सन जो कि हैं, जो कि अनुराग श्रीवास्तव है, इन्होंने ये चीज़ बताई है। और इसके अलावा वही है कि इन्होंने बोला है कि इंडिया के पास अगर आप देखिएगा तो मोस्ट ओपन रिजीम है in the world for attracting F D Is. और अगर आप देखेंगे तो इंडिया में वर्ल्ड्स लार्जेस्ट सॉफ्टवेयर और इंटरनेट एप्लीकेशन कंपनीज भी एक तरह से फंक्शन करती हैं। तो ऑब्वियसली यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो यहाँ पे बहुत सारे नॉर्म्स हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल इनको देखिएगा तो इनको अबाइड करना होगा सारे रूल्स एंड रेगुलेशन है, जिसमें हम लोग देख सकते हैं कि pertaining to data security and privacy of individual data. तो इस रीजन से, और अगर हम नोटिस करिएगा तो जो भी ऐप्स को बैन किया गया है उसको इसी रीजन से बैन किया गया है कि वो जो डेटा है वो डेटा ब्रीच होने के ज़्यादा चांसेस हैं, और इस कारण से क्या होगा तो जो हमारी नेशनल सिक्योरिटी है और इवन सोवरेनिटी है उसको खतरा हो सकता है, ठीक है। तो इवन ऑब्वियसली हम लोगों ने कल देखा था न्यूज़ में कि उनको एक बार मौका दिया गया है कि आप अपना जो भी, अ, मतलब पॉइंट है वो पॉइंट प्रेजेंट कर सकते हो। तो आगे यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे उन्होंने बोला है, अगर आप नोटिस करिएगा कि यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टमेंट के बारे में बताया गया है कि यह जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है इसको welcome किया जाएगा फ्रॉम, uh, फॉर इंटरनेट टेक्नोलॉजीज। पर यहाँ पे वही चीज़ है कि यहाँ पे वही सारे रूल्स एंड रेगुलेशन जो बनाए जाएंगे उसको एक तरह से उस फ्रेमवर्क को हंड्रेड परसेंट फॉलो करना पड़ेगा। आगे यहाँ पे इन्होंने वही बताया है कि जो, जो मतलब एल ए सी का टेंशन है उससे रिलेटेड, तो यहाँ पे बताया उन्होंने कि डिप्लोमेटिक और मिलिट्री लेवल पे जो आपका कन्वर्सेशन है वो चल ही रहा है, नेगोशिएशन चल रहा है। और यहाँ पे W M C C that is working mechanism for consultation and coordination of India China border affairs, इसके बारे में भी बताया उन्होंने कि यहाँ पे इस चीज़ को एक तरह से इंप्लीमेंट करके कोशिश की जा रही है कि फ्यूचर में अगर कुछ इस तरह का इशू होता है तो उसको म्यूचुअल सेटिस्फैक्शन के थ्रू रिजॉल्व कर लिया जाए। अब फिलिस्तीन इशू पे भी इनसे पूछा गया तो इन्होंने यह बोला है कि इंडिया जो है हर बार रीइटरेट करता है अपना ट्रेडिशनल सपोर्ट और चाहता है कि डायरेक्ट नेगोशिएशन हो दोनों इसराइल और फिलिस्तीन के बीच में। तो हम लोग डी हाइफिनेटेड पॉलिसी अपना जो करते हैं इंप्लीमेंट, उसी तरह की चीज़ें यहाँ पे बोलने की कोशिश की है। नेक्स्ट न्यूज़ हमारा जो है वो यहाँ पे देख सकते हैं, H C suggest helpline for COVID nineteen health workers. तो आखिर हमारे जो हाईकोर्ट है उन्होंने यह क्यों बोला है, तो देख सकते हैं यहाँ पे कि it will allow for anonymous complaint, anonymous complaint डालने के लिए। अब दिल्ली हाईकोर्ट ने यह चीज़ सजेस्ट किया है और ऑब्वियसली यह जो, यह जो हेल्पलाइन होगा यह हेल्थ केयर वर्कर्स के लिए होगा और यहाँ पे कैपिटल में ही होगा ऑब्वियसली। और यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे नर्सेज, पैरामेडिकल, अ, जो है स्टाफ हैं और इसके अलावा हाउस कीपिंग स्टाफ हैं, वो अपना एनोनिमस कंप्लेंट कर सकते हैं अगर उनको पर्सनल प्रोटेक्टिव गियर जो है वो नहीं मिल रहा है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है और ऑब्वियसली ये एक बहुत सही मूव है अगर देखा जाए कि यहाँ पे अगर वही होगा कि जिन लोगों को नहीं मिल रहा है जो भी चीज़ है तो एटलीस्ट अपना अनोनिमसली वो पॉइंट उठा सकते हैं और ऑब्वियसली हॉस्पिटल का नाम अगर आएगा तो उनको फिर जो भी, अ, जहाँ पे भी जो भी, अ, कमी होगी वो उसको पूरा करने का काम जो है उनको करना पड़ेगा। और हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि कोरोना वॉरियर्स जो है हमारे लिए कितना ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और हेल्थ हज़ार्ड को एक तरह से हेड ऑन वो एक तरह से फेस कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि उनके प्रोटेक्शन के ऊपर में ध्यान दिया जाए। नेक्स्ट न्यूज जो हमारा है वो यह है कि bid to turn Shivalik forest into tiger reserve. तो शिवालिक फॉरेस्ट को टाइगर रिजर्व में कन्वर्ट करने की बात कही जा रही है। तो इस रीजन से हम लोग शिवालिक के बारे में थोड़ा और भी डिटेल्स देख लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ सबसे पहली चीज़ यह जो मूव है इसका काम क्या होगा, तो यह मैन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को रिड्यूस करने का काम करेगा, साथ के साथ नेचुरल बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने का और नर्चर करने का काम करेगा। तो ये याद रखिएगा कि शिवालिक को फॉरेस्ट को टाइगर रिजर्व में इसीलिए कन्वर्ट किया जा रहा है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि सहारनपुर, सहारनपुर के डिविजनल कमिश्नर ने यह बोला है, इन्होंने प्रपोजल दिया है कि उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा यह जो शिवालिक फॉरेस्ट का एरिया है जो कि सहारनपुर सर्कल में आता है, इसको टाइगर रिजर्व में कन्वर्ट करने का, ठीक है। तो याद रखिएगा ये भी, ये चीज़ पहली चीज़ के सहारनपुर मतलब कहाँ पे है, तो ये ऑब्वियसली यूपी में है, शिवालिक फॉरेस्ट उसी के उसी के सर्कल में आता है, ठीक है। अब यहाँ पे आगे यहाँ पे एक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट देख सकते हैं जो कि यूपीपीएससी से रिलेटेड भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो यहाँ देख सकते हैं state government is actively considering the proposal and would push it forward to the centre. यहाँ पे सेंटर को देने की बात कही जा रही है। इसके अलावा यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर यह जो मतलब जो भी प्रपोजल है यह एक्सेप्ट हो जाता है तो यह फोर्थ टाइगर रिजर्व बन जाएगा उत्तर प्रदेश का। तो इसके अलावा तीन और कौन से कौन से हैं, तो अमनगढ़ इन बिजनौर, इसके अलावा पीलीभीत एंड दुधवा इन लखीमपुर खेरी, ठीक है। तो आप याद याद रख सकते हैं यहाँ पे कि तीन तो ये हो गए और एक जो आई है चौथा बन जाएगा। तो अभी कितने टाइगर रिजर्व हैं यूपी में, तो तीन हैं, तीनों का नाम आप देख सकते हैं, Amangarh in Bijnor, Pilibhit and Dudhwa in Lakhimpur Kheri. तो ये इंपॉर्टेंट है और यूपीपीएससी prelims के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है ये चीज़, ठीक है। अब यहाँ पे टोपोग्राफी अगर आप देखिएगा तो राजाजी नेशनल पार्क से बिल्कुल मैच कर रहा है यहाँ पे। और अगर आप इस इस एरिया में नोटिस करिएगा तो इस एरिया में मतलब आप देख सकते हैं कि मूवमेंट ऑफ टाइगर काफ़ी ज़्यादा होता है। और इवन आप यहाँ पे एक और चीज़ देख सकते हैं कि शिवालिक रेंज के बारे में बताया गया कि यह जो फुटहिल्स ऑफ शिवालिक रेंज है यह कनेक्ट करता है चार स्टेट्स को। तो कौन से चार स्टेट्स हैं यहाँ पे, तो हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा और उत्तर प्रदेश। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा हम लोग जानते हैं कि हमारे कंट्री के अंदर में जो टाइगर पॉपुलेशन है वो राइज कर रहा है, तो इस कारण से हम लोग समझ सकते हैं कि नंबर ऑफ क्लैशेज जो है बिटवीन बिटवीन टाइगर एंड मतलब जो एनिमल एनिमल है और इसके अलावा ह्यूमन के बीच में कॉन्फ्लिक्ट काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। तो इस रीजन से हमें यह जो नंबर ऑफ क्लैशेज है इसको कम करना है और इसीलिए यहाँ पे देख सकते हैं कि यह, यह जो पर्टिकुलर स्टेप है यह सही डायरेक्शन में है। नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ हमारा है कि China opposes UK's citizenship offer. तो यहाँ पे हुआ क्या है, तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि एक तरह का सिक्योरिटी लॉ जो है वो चाइना के चाइना के द्वारा जो है हांगकांग के सिटीजन्स के ऊपर में और रेसिडेंट्स के ऊपर में एक तरह से लगा, लगाया जा रहा है। तो यहाँ पे लंदन that is UK ने यहाँ पे इन्होंने ऑफर किया है कि जो भी हांगकांग के सिटीजन्स हैं, और यहाँ पे देख सकते हैं कि about three million Hong Kong residents को इन्होंने बोला है कि वह यूके की सिटीजनशिप ऑफर करी है, ठीक है। तो यहाँ पे वही देख सकते हैं कि आखिर ऐसा क्यों सिर्फ यूके ने क्यों करी है, कोई और कंट्री भी तो कर सकता था। तो यहाँ इंपॉर्टेंट यह हो जाता है कि अगर आप हांगकांग का देखिएगा तो Hong Kong was under UK jurisdiction, कब तक था, तो 1997 तक था, ठीक है। तो इस कारण से आप देख सकते हैं मतलब इवन हम लोगों के बर्थ, बहुत सारे लोगों के बर्थ तक यूके के अंडर में आता था हांगकांग, या जस्ट इमेजिन करिए। और यहाँ पे वही है कि 1997 के आसपास में इसको हैंड ओवर कर दिया गया। और यहाँ देख सकते हैं कि बीजिंग के पास जब ये चला गया, हैंड ओवर चला गया, तो यहाँ पे वही है कि इसके पास आ गया अथॉरिटी कि यह प्रिजर्व करेगी सिटी के जुडिशियल और लेजिस्लेटिव ऑटोनॉमी को फॉर फिफ्टी ईयर्स, पचास साल के लिए था यहाँ पे, ठीक है। तो अब आगे देखेंगे आगे का क्या सीन बनता है इसका। ऑब्वियसली यहाँ पे चूंकि अब यूके के साथ डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन हो रहा है, अब यहाँ पे देख सकते हैं कि बीजिंग ने कभी भी पब्लिकली रेज नहीं किया था कि इस तरह की पॉसिबिलिटी है और ब्रिटन्स द्वारा कुछ इस तरह का जो ऑफर है वो दिया गया है। पर अब देख सकते हैं कि अब यह बिल्कुल से सामने आ गया हुआ है। और ब्रिटेन क्या कर रहा था, तो हम लोग जानते हैं कि ब्रिटेन भी अब देखिएगा नोटिस करेगा तो वो ब्रिज ब्री एग्जिट से किस तरह से गुजरने वाला है और दिसंबर थर्टी फर्स्ट एक तरह से लास्ट टाइम, लास्ट बताया हुआ है, लास्ट डेट। अगर उस टाइम तक यूरोपियन यूनियन से वो अलग नहीं होते, अलग नहीं होते हैं किसी डील के साथ, तो नो डील यहाँ पे एग्जिट हो जाएगा। तो इस कारण से वह कोशिश क्या कर रहा है, वो सॉर्ट कर रहा था कि चाइना के साथ में अलग से रिलेशनशिप को और भी ज़्यादा क्लोजर बनाए। पर ऑब्वियसली अब इस तरह का जो सिचुएशन क्रिएट हुआ है इसके इसके आगे क्या होता है, अब चाइना किस तरह का असर्टिव नेचर दिखाता है ब्रिटेन के अगेंस्ट, ये देखना पड़ेगा। नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो हमारा आखिरी न्यूज़ है इस वीडियो का, और देख सकते हैं यहाँ पे कि need for 50 to 60 lakh crore FDI to bolster economy. तो यहाँ पे इकोनॉमी को ब्लास्टर करने के लिए हमारे जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर एक तरह से बोल सकते हैं और एमएससी एमएसएमई के जो हैं यूनियन मिनिस्टर, तो उन्होंने उनका यह कहना है कि अगर आप अगर हम चाहते हैं कि अपने इकोनॉमी को आगे और आगे बढ़ाएं तो इसके लिए हमें पचास से साठ लाख करोड़ की ज़रूरत है एफडीआई के फॉर्म में, ठीक है। और यहाँ पे आप इंपॉर्टेंट सबसे चीज़ है कि इंफ्रा और एमएसएमई ही बेनिफिट कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। आगे यहाँ पे बढ़ते हैं तो आगे हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन हिट के कारण इकोनॉमी हम लोग की हालत जो है खस्ता हो गई है। तो इसलिए अब ज़रूरत क्या है कि एमएसएमई सेक्टर में अगर हम लोग जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है उस पर फोकस करें और एमएसएमई सेक्टर पर फोकस करें तो यह हमारी इकोनॉमी को एक्सेलरेट करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। अब यहाँ आगे देख सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में कौन से कौन से इंक्लूडेड होंगे, तो highways, airport, inland waterways, railways, logistic park, broad gauge और इसके अलावा मेट्रोज हो गए। फिर आगे अब देख सकते हैं apart from micro small and MSME और भी बहुत सारे फॉरेन इन्वेस्टमेंट के एरियाज हैं जहाँ पे हम लोग एक तरह से इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे इन्होंने बोला है कि उन्होंने बात की है investors from Dubai and US, जिससे वो क्या करें, वो एमएसएमई में एक तरह से इन्वेस्टमेंट बढ़ाएं और ऑब्वियसली फिर हमारी इकोनॉमी को सपोर्ट मिलेगा। अब यहाँ पे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के बारे में भी इन्होंने बताया है कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू भी बहुत सारा फंड जो है वो हार्नेस किया जा सकता है और इसके थ्रू हम लोग ऑब्वियसली देख सकते हैं कि कैस्केडिंग इंपैक्ट होगा, जिसके कारण क्या होगा कि जनरेशन होगा एम्प्लॉयमेंट का और साथ के साथ हमारा इकोनॉमी भी बूस्ट हो जाएगा। तो इसके साथ हमारा देखा जाए तो हम लोगों ने सारे Articles को देख लिया और हमने सारे Articles को देख लिया और इसके अलावा आपका एडिटोरियल का वीडियो जो है वो ऑलरेडी अपलोड हो चुका है। और मैं कोशिश ये कर रहा हूँ आजकल कि आपको जो एडिटोरियल का वीडियो है और न्यूज़ एनालिसिस का वीडियो है एटलीस्ट इसमें दो आवर का गैप हो, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर मैं साथ के साथ अगर दे दूँ एक घंटा या डेढ़ घंटा के बेसिस पे तो आप लोग भी कंफ्यूज हो जाते हो कि कौन सा वाला देखें। आपको दोनों देखना है, ठीक है, ये याद रखिएगा, आपको सिर्फ एक नहीं देखना है। Prelims पर्सपेक्टिव से न्यूज़ एनालिसिस इंपॉर्टेंट है, मेन्स पर्सपेक्टिव से एडिटोरियल एनालिसिस इंपॉर्टेंट है और ये आपका अगर आप देखिएगा तो प्रेजेंट सिनेरियो में न्यूज़ एनालिसिस ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। मैं आपको बहुत सारे होमवर्क भी देता हूँ, अगर आप देखिएगा तो अगर आप सारे होमवर्क को अगर आप अटेम्प्ट करते हैं तो इसके थ्रू आपका क्या होगा, आपके कम से कम पाँच छः टॉपिक तो ऐसे ही तैयार हो जाते पढ़ रहे हैं। तो आप जस्ट इमेजिन करिए कि बीस पच्चीस मिनट के एक वीडियो में अगर आपके पाँच छः टॉपिक तैयार हो जा रहे हैं तो कितना फायदा होगा। अगर, अगर यहाँ से क्वेश्चन आ गया एग्जाम में तो उस टाइम पे फिर आप मुझे याद करोगे, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो का हम रैप अप करते हैं। आज जो है, आज का मैं आपको शेड्यूल बता देता हूं पहले ही। आज मैं कोशिश करूंगा कि सबसे पहले मैं Government Schemes का आपको एक वीडियो दे दूं, क्योंकि Government Schemes का काफ़ी टाइम से वीडियो नहीं आया है। तो सबसे पहले मैं आपको Government Schemes का वीडियो दूंगा, उसके बाद मैं आपको मैगजीन का वीडियो दूंगा जिसमें हम लोग इंडिया नेपाल को कवर करेंगे। उसके बाद मैं आपको कोशिश करूंगा अगर मेरे पास टाइम बचता है तो मैं आईआर का भी आपको वीडियो आज कोशिश करूंगा देने का। अगर आज नहीं होता तो फिर आपको कल तो पक्का से मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you so much for watching.